आज के वीडियो की शुरुआत हो रही है वुलन कपड़ों से, जो अभी बेड से निकले हैं और धुलने के लिए रेडी हैं। Welcome to STREE CORNER, मैं हूं आपकी फ्रेंड आराधना। जब तक मेरे कपड़े धुल रहे हैं तब तक मैं आज अपनी खुद की सेवा कर रही हूँ, अपने बालों में चंपी कर रही हूँ, जो मुझे बहुत आलस आता है खुद के बालों में तेल लगाने में। और क्योंकि बच्चे भी अभी सोए नहीं हैं तो मैं अभी पढ़ाई कर नहीं सकती हूँ, इसलिए। और मेरे कपड़े भी धुल गए अभी, सारे बच्चों के ही कपड़े मैंने अभी निकाले हैं क्योंकि सुबह शाम ठंड लग रही है और बच्चे इसी टाइम बीमार पड़ते हैं। पर इतना सारा इस बीच काम था फेस्टिवल वगैरह की, टाइम ही नहीं मिला कि मैं बेड से बच्चों के कपड़े निकालूं, और इसीलिए आज निकाली हूँ। मैं बहुत टाइम से सोच रही थी, पर क्योंकि एक बार बेड खोलने का मतलब है काम बहुत बढ़ जाता है और फिर कपड़ों का काम जल्दी ख़त्म नहीं होता है। पर बच्चों को ठंड लग रही है, बच्चे बीमार पड़ रहे हैं, कफ भी हो रहा है, तो इसलिए आज खोल के बेड निकाली हूँ। जब तक छोटी वाली बेटी मेरी सो नहीं जाती तब तक मैं पढ़ नहीं सकती हूँ, क्योंकि अभी वो दस महीने की है, उस पर बिल्कुल कंट्रोल भी नहीं है मेरा, तो और उसकी शैतानियाँ भी धीरे धीरे बढ़ रही हैं, तो उसको सुलाने के बाद ही मैं पढ़ सकती हूँ। गिया तो फिर भी मैनेज हो जाती है, मेरी बातें वो सुनती भी हैं और थोड़े थोड़े कामों में मेरी हेल्प भी करती है जिसमें उसको इंटरेस्ट आता है। तो गिया से मुझे बहुत ज़्यादा इशू नहीं होता है, पर छोटी वाली बच्ची के साथ दिक्कत होता है। तो अभी मेरे सारे कपड़े पड़ गए हैं धूप में, इनको शाम होने से पहले हटाना भी है क्योंकि फॉग भी गिरना स्टार्ट हो गया है। अब छोटी बेटी अब सो गई है तो अब मैं पढ़ सकती हूँ। और अभी मैं पढ़ रही हूँ ई वी एस पेडागॉजी, ये मैं करियर will app से पढ़ती हूँ। मैंने एक बैच ले रखा था, पर मैं ऑनेस्टली बताऊँ तो मैंने उसका अच्छे से यूज़ नहीं किया, क्योंकि उसमें एक दिन में सात से आठ मिनिमम क्लासेस चलती हैं और मेरे पास उतना टाइम नहीं हो पाता है, क्योंकि दोनों बच्चे मेरे छोटे हैं, आप सब जान रहे हैं, घर की बहू हूँ तो मैं बहुत कुछ अवॉइड नहीं कर सकती हूँ। कुछ चीज़ें होती हैं जिनको मैं अवॉइड करके टाइम मैनेज कर लेती हूँ, अपने थोड़े बहुत पर्सनल काम ख़त्म कर देती हूँ, उनको नहीं करती हूँ, या फिर कुछ लोग हेल्प कर देते हैं तो उन सब टाइम में मैं पढ़ लेती हूँ। पर बच्चे, बच्चों को मैं नहीं नेगलेक्ट कर सकती हूँ, उनके कुछ भी काम, उनकी देख रेख चाहे जो भी है, मतलब उनके हिसाब से मुझे चलना पड़ जाता है। इस वजह से मैं बहुत ज़्यादा अगर देती भी हूँ अपनी पढ़ाई को तो मैं तीन से चार घंटे ही दे पाती हूँ, उससे अधिक नहीं दे पाती हूँ मैं। बच्चे थोड़े से मेरे बड़े होते तो मैं ज़्यादा अपनी पढ़ाई पे टाइम दे पाती। और अभी गिया मैडम बाहर से आ गई हैं अपनी खाने पीने की चीज़ें लेकर के, तो मैं उनको बिज़ी रखने के लिए गिया को दे रही हूँ अल्फ़ाबेट्स लिखने के लिए, ताकि वो भी उसी में बिज़ी रहेगी, वरना फिर मुझे परेशान ही करती रहेगी। ऐसे मेरे साथ वो भी थोड़ा बैठ के पढ़ लेती है। मैं बोलती हूँ कि वीडियो शूट कर रही हूँ तो उससे भी कुछ इंटरेस्ट आता है और वो बैठ जाती है मेरे साथ। अभी बेचारी मेरी बेटी के लंबे लंबे बाल कट चुके हैं क्योंकि इसका मुंडन हुआ है छठ के दिन, आप सब जान ही रहे हैं।
तो ये है मेरा स्ट्रगल, मैं ऐसे ही अपनी पढ़ाई और अपनी चीज़ों को मैनेज करती हूँ। जैसे जैसे लड़की बड़ी होती है उसके सामने दीवार खड़ी होती है। क्रांतिकारी कहते हैं कि दीवार तोड़ देनी चाहिए, पर लड़की है समझदार और संवेदनशील। वह दीवार पर लगाती है खूंटियाँ पढ़ाई लिखाई और रोज़गार की, और एक दिन धीरे से उन पर पाँव धरती दीवार की दूसरी तरफ पहुँच जाती है। हमें आगे बढ़ना है तो हम अचानक से नहीं बढ़ सकते, धीरे धीरे करके ही पर अपने गोल की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। मैं अपने कामों के साथ अपनी पढ़ाई थोड़ा थोड़ा करके ही करती हूँ ताकि मैं अपने गोल तक पहुँच पाऊँ। और जल्द ही मेरा बीएड का रिज़ल्ट भी आया है। आप में से बहुत से लोग पूछ रहे हैं कि दीदी आपका रिज़ल्ट कैसा रहा, तो मेरा रिज़ल्ट था सेवेंटी सिक्स परसेंट बी में। आउट ऑफ ट्वेल्व हंड्रेड मुझे nine hundred sixteen marks I think मिले हैं। तो बीएड तो कंप्लीट हो गया है। अब नेक्स्ट टारगेट है CTET. अभी टीचर बनने तक की जर्नी काफ़ी लंबी है और ऐसे ही धीरे धीरे करके ही मुझे इस जर्नी को भी पूरा करना है। तो ये था मेरा आज का छोटा सा वीडियो। आई होप आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा और अगर पसंद आए तो प्लीज़ इसको शेयर ज़रूर करिएगा, ताकि हम जैसे जितनी भी हाउस वाइफ्स हैं, जितनी भी मदर्स हैं, उनको भी मोटिवेशन मिले और जैसे मैं अपनी चीज़ों को मैनेज कर पा रही हूँ वो भी देख करके मैनेज करें। और सबसे ज़रूरी है कि वो डीमोटिवेट ना होएं, बीच में अपना सफ़र ना छोड़ें। मुझे भी बहुत मेहनत लगती है पढ़ाई के साथ, बच्चों के साथ वीडियो शूट करना, देन एडिटिंग, अपलोड करना, इन सब में। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।